Rajasthan state quota registration 13 अक्टूबर 22 से स्टार्ट होने जा रहे हैं और Rajasthan State की वेबसाइट इसके लिए रेडी हो चुकी है। सारी डिटेल्स इसमें 11 अक्टूबर 22 को अपलोड हो जाएंगी। Rajasthan State की website Raj NEET U G twenty two dot in है, तो इस वेबसाइट पर आप विजिट करके 13 अक्टूबर 22 से registration करवा सकते हैं। registration कैसे करना है इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे Rajasthan State के बारे में। साथ ही साथ हम चंडीगढ़ के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि चंडीगढ़ के registration भी स्टार्ट हो चुके हैं और उसका भी शेड्यूल आ चुका है। तो Rajasthan State के लिए जो registration स्टार्ट होने हैं वो 13 अक्टूबर 22 से स्टार्ट होने हैं और सारी डिटेल्स 11 अक्टूबर 22 से इस वेबसाइट पर जो Raj NEET U G twenty, two zero two two dot in है, इस वेबसाइट पर सारी अपलोड हो जाएंगी, सारी डिटेल्स अपलोड हो जाएंगी। इसमें आपको चॉइस फिलिंग के लिए नोटिफिकेशन, इंफॉर्मेशन बुलेटिन, इसके बाद में पार्ट वन, पार्ट टू, इसके बाद में फील्ड चॉइस का प्रिंट किस प्रकार से लेना है, ये सारी चीज़ें इस वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएंगी। इसमें आपको registration करने के लिए दो पार्ट में registration करना होता है, एप्लीकेशन पार्ट वन और application part two. Application part one में पेमेंट करना होता है और फिर एप्लीकेशन पार्ट टू में सारी डिटेल्स आपको फिल करनी है और उसके बाद में सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके चॉइस फिल करनी होगी। तो इसका जो शेड्यूल आएगा, फुल शेड्यूल आता है पूरी Counseling का, first round का, वो शेड्यूल आपको देखने को मिलेगा 11 अक्टूबर 22 को। जो वेबसाइट इसकी Raj NEET U G two zero two two dot in है, इसको आप नोट करके रख लें। तो जैसे ही ये registration स्टार्ट होंगे हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी बता देंगे कि कैसे आपको registration करना है और क्या इसका शेड्यूल है। तो Rajasthan State एक second राउंड से ओपन स्टेट है। यहाँ की private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि second राउंड में भी सारे राजस्थान के कैंडिडेट्स को seat मिलने के बाद जो सीटें बचेंगी, जो seat वैकेंट रहेंगी, उसी पर अदर स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे। यही राजस्थान के second राउंड का रूल है और यही राजस्थान के mop up राउंड का रूल है। राजस्थान में first round में भी registration होता है, second राउंड में भी registration होता है, mop up राउंड में भी registration होता है, हर स्टेप पर registration होता है इसमें। तो आपको जब जरूरत पड़ती है, जैसे कि आपको कोई ज़रूरत महसूस होती है कि अभी हमें राजस्थान के private medical college में admission लेना है second राउंड से या mop up राउंड से, तो आप उस समय registration कर सकते हैं। सभी राउंड्स में इसका registration ओपन होता है। तो ये तो होगी राजस्थान स्टेट्स की बात। अब हम बात करते हैं चंडीगढ़ स्टेट के बारे में। तो चंडीगढ़ में तीन कॉलेजेस के लिए Counseling करवाई जाती है। जो जीएमसीएच चंडीगढ़ है वो एक तो जीएमसीएच खुद के लिए Counseling करवाता है और एक डॉक्टर हरवंश सिंह जज institute of dental sciences hospital Chandigarh के लिए Counseling होती है इसमें, और एक homeopathic medical college and hospital Chandigarh के लिए Counseling. इन तीनों के लिए MBBS, BDS, BHMS के लिए Counseling करवाई जाती है। तो इसका शेड्यूल जारी हो चुका है। इसकी एप्लीकेशन fees है एससी के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, जनरल अदर कैटेगरी के लिए वन थाउजेंड और इसमें एनआरआई के लिए सेवन थाउजेंड रुपीज है। मैं आपको बता दूं कि चंडीगढ़ स्टेट में वही कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने या तो जिनके पास चंडीगढ़ की डोमिसाइल है या फिर जिन्होंने टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ चंडीगढ़ से कर रखा है, वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं। एक बार हम शेड्यूल देख लेते हैं। तो इसके अंदर जो registration स्टार्ट होंगे वो सेवन्थ अक्टूबर ट्वेंटी टू से स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो थर्टीन अक्टूबर ट्वेंटी टू शाम साढ़े पाँच बजे तक रहेगी। तो आप थर्टीन अक्टूबर ट्वेंटी टू को शाम साढ़े पाँच बजे तक इसमें आप registration कर सकते हैं। प्रोविजनल मेरिट लिस्ट फिफ्टीन अक्टूबर को आ जाएगी और इसमें डॉक्यूमेंट्स से सबमिट करने हैं, अगर कोई कमी रह जाती है तो वो एक तीन अक्टूबर तक करने हैं। First round Counseling का शेड्यूल 27 अक्टूबर 22 से रहेगा और 28 अक्टूबर को BDS का रहेगा और 28 अक्टूबर को ही bhms का रहेगा। Second Counseling नाइन इलेवन यानी कि 9 नवंबर 22 को MBBS की होगी और 10 को BDS और bhms की होगी। तो इस प्रकार से 15 नवंबर को क्लासें स्टार्ट हो जाएगी। mop up राउंड के लिए अगर कोई seat वैकेंट रहेंगी तो वो 12 दिसंबर तक mop up राउंड इसमें कंप्लीट होगा। लास्ट डेट ज्वाइनिंग होगी 20 दिसंबर 22। तो ये चंडीगढ़ स्टेट का शेड्यूल है। इसके बाद में हम बात करते हैं आ, बाकी स्टेट्स की। तो बाकी स्टेट्स के जैसे जैसे registration स्टार्ट होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि हर एक स्टेट की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलेगी। अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। चॉइस आपको कैसे फिल करनी है ये पूरी बुक में समझा रखा है। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए ये बुक है, तो ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप संपर्क करेंगे, जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे इस बुक को, हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।